सहारनपूर अमरोजाला ग्लोकाल की ओर से हाई स्कूल इंटर्मेडियेट को सर्टिफिकेट मैंडल दे कर सम्मानित किया गया जन्मंच में सहारनपूर जलादिकारी डॉक्टर दिनेश चंदर ने बढ़ाया बच्चों का मनूबल और उत्साह जलादिकारी ने बच्चों को बताया कि हरी सबस्यों का उप्योग करना चाहिए चुकंदर का उप्योग करना चाहिए ताकि हमारे शरीर में ताकत बनी रहे और सभी बच्चों को शपत दिला कर कहा कि योगा करने से स्वरी उस्वस्त रहता है पर्यावरण की रक्षा के लिए अपने हरोगा पर्यावरण की रक्षा करना हमारा करतव यह है चाहे हमें अपने घरों में तुलसी का पोधा क्यों लगाना पड़े हर घर में हर आंगर में सारवजने के स्थानों पर एक पेड़ होना बहुत जरूरी है ताकि हमारा पर्या वरण शुद रहे और जुलाधेकारी महुदे ने प्लास्टिक पर पाबंदी लगाने के लिए बच्चों को आगरे किया प्लास्टिक का उप्योग नहीं करना चाहिए ने तो प्रयोग करेंगे ने करने देंगे इसी प्रकार अपने जीवन को स्वस्त रखने के लिए योग का नियमित अभ्यास करेंगे और अपने आसपास के लोगों को भी योग करने के लिए प्रेडित करेंगे 15 जून से 21 जून के योग सब्ता के अंतरगत हर घर आनग योग नियस्वन भी करेंगे अपने माता पिता काकी दादा चाची सभी को योग कराएंगे और उन सब का सुन्दर फोटो अमर उजाला और सरकार की वेबसाइट पर अपलोड करेंगे जय हिन जय भारत देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर